Welcome to next exam. आज है 20 अक्टूबर 2022 और 20 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बारहवां डिफेंस एक्सपो कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी गुजरात के गांधीनगर में बारहवां डिफेंस एक्सपो शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, इस बार के डिफेंस एक्सपो की थीम क्या है? पाथ टू प्राइड। क्या है थीम? Path to pride. तो पाथ टू प्राइड की थीम के साथ ये बारहवां डिफेंस एक्सपो गुजरात के गांधीनगर में शुरू हुआ है। अच्छा, इसका पर्पज क्या है? तो इसका पर्पज है घरेलू रक्षा आवश्यकताओं को पूरा करना और मित्र देशों की जरूरतों को पूरा करना। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन ये अभी दुबई के अटलांटिस the palm में शुरू हुआ। कहां पे? दुबई के अटलांटिस the palm में अभी बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन शुरू हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के पहले सरकारी अंग्रेजी मीडियम कॉलेज का उद्घाटन किया? तो अभी त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर माणिक साहा ने त्रिपुरा के पहले इंग्लिश मीडियम कॉलेज का उद्घाटन किया है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला के कुंजाबन में ये पहला इंग्लिश मीडियम कॉलेज खुला है और इसका उद्घाटन त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर माणिक साहा ने किया है। अब त्रिपुरा, तो ये है मैप में त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर कौन है? माणिक साहा। और त्रिपुरा के गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। अच्छा, अभी त्रिपुरा सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की। त्रिपुरा सरकार ने मोबाइल पशु चिकित्सा स्वास्थ्य सेवाएं शुरू करने की घोषणा की।
त्रिपुरा राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना शुरू की। दूसरे बांग्लादेश फ़िल्म महोत्सव का उद्घाटन अगरतला में हुआ। चवालीसवां कोक बोरोक दिवस ये त्रिपुरा में मनाया गया और ये 19 जनवरी को मनाया जाता है। प्रधानमंत्री मोदी ने बांग्लादेश और त्रिपुरा के बीच नए हाईवे को मंजूरी दी है और सदियों पुरानी केर पूजा त्रिपुरा में फिर से शुरू हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो एक अमेरिकी इतिहासकार हैं बारबरा मेटकाफ, इनको 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में इन्होंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुसलमानों पर बेस्ड बहुत सारा लेख लिखे हैं, इस वजह से इनको 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये हैं बारबरा मेटकॉफ। अच्छा, अभी रतन टाटा जी को समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कर्नल स्वरूप सिंह को अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब मिला है। रॉक्सी कॉल ने 2022 देवेंद्र लाल मेमोरियल मेडल प्राप्त किया है। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार एंजेला मॉर्कल ने जीता है। कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से अनिल अग्रवाल को सम्मानित किया गया और ममता कालिया की पुस्तक जीते जी इलाहाबाद को वैली ऑफ वर्ड्स पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जेबेलियन थ्रोअर डीपी मनु ने नेशनल ओपन एथलेटिक्स में कौन सा पदक जीता है? तो एक जेबेलियन थ्रोअर हैं डीपी मनु, इन्होंने अभी बेंगलोर में नेशनल ओपन एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जेबेलिन थ्रोअर डीपी मनु, इन्होंने बेंगलोर में 81.23 मीटर की थ्रो के साथ ये गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अडानी एयरपोर्ट्स होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अभी अरुण बंसल को अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं अरुण बंसल। अच्छा, अभी बीसीसीआई के 36वें अध्यक्ष के रूप में रोजर बिन्नी को चुना गया। पेटीएम पेमेंट बैंक ने दीपेंद्र सिंह राठौर को अंतरिम सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। किशोर कुमार पोलुदासु को एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया।
अश्विनी कुमार को दिल्ली सरकार से गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है और विनायक गोडसे को भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 का बैलन डी'ओर पुरस्कार किसने जीता है? तो बैलन डी'ओर पुरस्कार, इसे गोल्डन बॉल अवार्ड भी कहते हैं। ये इस बार रियल मैड्रिड के करीम बेंजेमा और बार्सिलोना की फुटबॉलर एलेक्सिया पुटेलस, इन दोनों ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। आप इमेज में देखिए, ये हैं करीम बेंजेमा और एलेक्सिया पुटेलस, इन्होंने ही 2022 का बैलन डी'ओर पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी पंजाब के संगरूर में एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब पंजाब, तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अभी पंजाब चार बागवानी एस्टेट स्थापित करेगा। पंजाब सरकार ने राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं को मासिक वजीफा देने की घोषणा की है। पंजाब में एक विधायक एक पेंशन स्कीम लागू हुई। पंजाब का खेल विभाग 29 अगस्त को खेड़ मेले का आयोजन करता है। पंजाब सरकार ने फिजिकल स्टाम्प पेपर को पूरी तरह से खत्म कर दिया है। पंजाब के शिक्षा बोर्ड ने सिख इतिहास की तीन किताबों पर प्रतिबंध लगाया और राज्य सरकार ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव का टैग दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू होगा? तो आज यानी कि 20 अक्टूबर को बांग्लादेश में वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू होगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अभी बांग्लादेश के क्रिकेटर रूबल हुसैन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने हैं तमीम इकबाल। और वसीफा नाजरीन, ये के टू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं तमीम इकबाल, इन्होंने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला? तो अभी भारती दास ने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
ये हैं भारती दास। इन्होंने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है। अच्छा, ये 27वें नंबर की लेखा महानियंत्रक बनी है। अच्छा, पहले लेखा महानियंत्रक कौन बने थे? C S Swaminathan. कौन? C S Swaminathan. Next question है, हाल ही में किस देश ने निहोन्सु के लिए जीआई टैग पाने के लिए आवेदन किया है? तो पहली बार जापान ने निहोन्सु के लिए जीआई टैग प्राप्त करने के लिए आवेदन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नई दिल्ली में जापान के दूतावास ने जापान का एक पेय पदार्थ है निहोन्सु, इसके लिए जीआई टैग पाने के लिए आवेदन किया है। निहोन्सु क्या होता है? ये चावल को किण्वित करके एक पेय पदार्थ बनाया जाता है। अब जापान, तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Fumio Kishida. Next question है, हाल ही में वन्यजीव बोर्ड ने किस राज्य में नए बाघ अभ्यारण्य को मंजूरी दी है? तो अभी वन्यजीव बोर्ड ने मध्य प्रदेश में एक नए बाघ अभ्यारण्य रिजर्व को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। मध्य प्रदेश में पन्ना टाइगर रिजर्व में एक नए बाघ अभ्यारण्य रिजर्व को मंजूरी दी गई। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश की गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी मध्य प्रदेश हिंदी में मेडिकल और इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला पहला राज्य बना है। छठवीं राष्ट्रीय महिला मैराथन 2022 का आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में देश का सबसे स्वच्छ राज्य मध्य प्रदेश को घोषित किया गया। और अडानी ग्रीन्स ने मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पेंशन भोगियों के लिए एकीकृत पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं जितेंद्र सिंह, इन्होंने अभी पेंशन भोगियों के लिए एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कट्टी बिहू त्योहार किस राज्य में मनाया गया है? तो कट्टी बिहू त्योहार ये फसल से संबंधित त्योहार होता है और अभी असम में मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने असम में पुलिस अधीक्षकों के सम्मेलन का उद्घाटन किया।
असम राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है। पवन कुमार बोर ठाकुर ये असम के नए मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं। असम के मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनबाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया है। दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार असम के ओरंग नेशनल पार्क को मिला है। अच्छा, ओरंग नेशनल पार्क ये असम में है। असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई, ये असम के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। इसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और ये देश का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। अच्छा, असम में एक तो यही त्योहार मनाया जाता है कट्टी बिहू, एक बगुरुम्बा, एक भोरताल और एक झुमुर, ये असम के इंपॉर्टेंट त्योहार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस शहर में ओमिक्रोन सब वेरिएंट बी क्यू वन का पहला मामला मिला है? तो भारत के पुणे शहर में ओमिक्रोन सब वेरिएंट बी क्यू वन का पहला मामला मिला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, हाल ही में 2022 महिला एशिया कप टी ट्वेंटी खिताब किस देश ने जीता? तो अभी अपने देश भारत ने श्रीलंका को हराकर महिला एशिया कप टी ट्वेंटी खिताब जीता, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में उल्फ क्रिस्टरसन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.